नमस्कार। पिछले कुछ लेक्चर्स में हम लोग A R Desai की पुस्तक social background of Indian nationalism पर चर्चा कर रहे थे। आज हम उसी पुस्तक में आगे हम A R Desai ने जो राष्ट्रवाद की के विकास के बारे में कहा, उन्होंने राष्ट्रवाद का किस तरह से विकास हुआ इसे उन्होंने पाँच फेजेस में बांटा, यानी पा, पा, उसकी पाँच अवस्थाएँ बताई हैं। आज हम इन पाँचों अवस्थाओं का थोड़ा थोड़ा डिस्क को थोड़ा थोड़ा डिस्कस करेंगे। उन्होंने पहली अवस्था अठारह सौ सत्तावन से से लेकर 1885 तक बताई। दूसरी अवस्था 1885 से 905 तक बताई। तीसरी अवस्था को उन्होंने लिया 1905 टू 1918 और चौथी अवस्था 1918 टू 1934 और पांचवी अवस्था उन्होंने ली है 1934 टू 1939। इस तरह से उन्होंने बांटकर कि राष्ट्रवाद के विकास को समझाने की कोशिश की कि किस तरह से नेशनलिज्म की भावना डेवलप हुई भारत में। अपनी पहली अवस्था उन्होंने, उनका कहना है कि जो पहली अवस्था है उस, उसके उसमें भारतीय राष्ट्रवाद का आधार बहुत संकुचित था। इस समय ब्रिटिश शासन द्वारा स्थापित आधुनिक शिक्षा के प्रभाव से समाज में एक ऐसा बौद्धिक वर्ग विकसित होने लगा जिसने यहाँ की परंपरागत सामाजिक और धार्मिक संरचना में सुधार लाने के व्यापक प्रयत्न आरंभ कर दिए। यानी जो शुरू शुरू का जो फेज था नेशनलिज्म का, वो रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट से ज़्यादा जुड़ा हुआ है। उस समय ये उस समय के शुरू हुए धार्मिक और सामाजिक जो सुधार आंदोलन थे, ये उस उससे जुड़ा हुआ है कि इन आंदोलनों ने किस तरह से राष्ट्रवाद की भावना को बढ़ाया। भारत में भारत में धार्मिक आधार पर समाज सुधार की प्रक्रिया ऐसे तो मध्यकाल में भी आरंभ हुई थी। उस समय कबीर, वल्लभ, चैतन्य, गुरु नानक देव तथा अनेक दूसरे संतों ने धार्मिक पाखंडों और सामाजिक कुरीतियों का विरोध किया। पर और भारत में एक व्यवस्थित सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन जो सिस्टमेटिक तरीके से उन्नीसवीं सदी में आरंभ हुआ। इसका, इसके बारे में देसाई ने लिखा, इस समय आरंभ होने वाले समाज सुधार आंदोलनों का उद्देश्य समाज में केवल सामाजिक सुधार लाना ही नहीं था, बल्कि लोगों में सामाजिक संस्था, जो सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं और सोशल रिलेशंस हैं, उनको एक डिफरेंट एस्पेक्ट से समझाना और हमारी राष्ट्रीय एकता, नेशनल यूनिटी को बढ़ाना था। जो प्रमुख सुधार आंदोलन हुए उसमें हम लोग ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, आर्य समाज, रामकृष्ण मिशन, सत्यशोधक समाज और स्वदेशी आंदोलन प्रमुख हैं। राजा राममोहन राय ने जैसे 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की, वो सबसे पहले उन्होंने, वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने की सती प्रथा, बाल विवाह, अनटचेबिलिटी, छुआछूत और विमेन एक्सप्लॉयटेशन के विरुद्ध और विडोज रीमैरिज पर उन्होंने का उन्होंने विरोध किया और उन्होंने इस पर बल दिया कि इसमें चेंजेस होने चाहिए। और इसी कारण उन्हें भारतीय राष्ट्रवाद का जनक भी कहा जाता है। राष्ट्रीय भावना को विकसित करने में इस आंदोलन की भूमिका के बारे में देसाई कहते हैं कि ब्रह्म समाज ने individual liberty, national unity, social equality के सिद्धांत का प्रचार करके भारत में एक नए युग का आरंभ किया। यह आंदोलन राष्ट्रीय चेतना पर आधारित पहला संगठित प्रयत्न था। यानी 1828 में जो ब्राह्मण समाज की जो स्थापना थी वो नेशनलिज्म की मतलब एक शुरुआत का फर्स्ट स्टेप आप कह सकते हैं। जो प्रार्थना समाज सुधार सुधार आंदोलन से संबंधित दूसरा संगठन है जिसकी स्थापना 1867 में महादेव गोविंद रानाडे ने की। उन्होंने हिंद उन्होंने भी हिंदुओं में फैले भ्रम आडंबरों, कर्मकांडों, उन्होंने जो रिलीजियस जो तरीके, जो हमारा रिलीजन था उसमें जो आडंबर आ गए थे, कर्मकांड बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे और जाति भेदभावों, स्त्रियों के शोषण का बहुत विरोध किया। प्रार्थना समाज के के माध्यम से उन्होंने बहुत सी कन्या पाठशालाओं, विधवा आश्रमों और अनाथालयों की स्थापना की। दलित जातियों के शोषण के विरुद्ध समाज में आवाज़ उठाने वाला ये पहला संगठन था प्रार्थना समाज। राष्ट्रीय राष्ट्रवाद को विकास करने में आर्य समाज भी एक प्रमुख आंदोलन के रूप में देखा जाता है, जिसकी स्थापना स्वामी दयानंद ने 1875 में की थी।
उन्होंने यह स्पष्ट किया कि भारतीय समाज के एकीकरण के लिए जातियों को जो डिवीज़न है, ऊंचाई, ऊँचे है, ये नीची है, और स्त्रियों से रिलेटेड जो निर्योग्यता है, जो जो कॉन्स्टेंट्स हैं, उन्हें दूर कर, करने के लिए वे, हमें वापस से कर्मकांडों को छोड़ के वैदिक धर्म से संबंधित व्यवहारों को पुण्य से वापस से स्थापित करने की आवश्यकता पर ज़ोर दिया। और इसके साथ दयानंद सरस्वती ने जो दूसरा इम्पोर्टेंट काम किया वो था अंतर्जातीय विवाहों, विधवा पुनर्विवाह का का को उन्होंने सपोर्ट किया और इसको वो पक्ष में थे। बाल विवाह, बहुपत्नी विवाह, पर्दा प्रथा व किसी भी रूप में स्त्रियों के शोषण के विरुद्ध लोगों को उन्होंने संगठित किया। तो और और उन्होंने बहुत सी शिक्षण संस्थाएँ खोली जिन्हें दयानंद एंग्लो वैदिक विद्यालय, जिसे आप लोग जानते होंगे डीएवी कॉलेजेस के नाम से आप बहुत से शहरों में ये कॉलेजेस हैं। आर्य समाज के सभी कार्यक्रम इस तरह से निर्धारित किए गए कि संपूर्ण हिंदू समुदाय को एक करके उनमें राष्ट्रीयता की भावना स्थापित की जा सके। इसके अलावा अन्य जैसे नेता लाला लाजपत राय सहित अनेक नेता आर्य समाज के बहुत फॉलोअर्स बने और उन्होंने सपोर्ट किया। भारतीय राष्ट्रवाद में आर्य आर्य समाज के योगदान से ब्रिटिश शासन को बड़ी चिंता हो गई उस कि वो कि वो ये मानने लगे कि ये चीज़ें जो समाज की बुराइयों को दूर करके लोगों को एकजुट कर लेगा, इसलिए ब्रिटिशर्स कहते हैं कि आर्य समाज के काफ़ी विरोधी हो गए थे। इन्हीं सुधार आंदोलन में रामकृष्ण मिशन का योगदान भी इम्पोर्टेंट है। इसकी शुरुआत राम, रामकृष्ण परमहंस ने सबसे पहले बंगाल से आरंभ किया और उनकी मृत्यु के बाद उनके जो डिसाइपल थे विवेकानंद ने राष्ट्रीय एकता को प्रोत्साहन देने के लिए दलित और निर्धन लोगों की सेवा को ही नारायण की वास्तविक सेवा या भगवान की सेवा बताया। यह आंदोलन ह्यूमैनिटी, इक्वलिटी की विचारधारा पर बेस्ड था और अनाथों की के सेवा पर इन लोगों ने बहुत ज़ोर दिया। इसके और रामकृष्ण मिशन ने भारत के बहुत से क्षेत्रों में बड़े बड़े हॉस्पिटल्स, शिक्षण संस्थाएँ और अनाथालयों की स्थापना की।
और इसी तरह से ज्योतिबा फूले जो कि सत्यशोधक समाज की स्थापक हैं, ज्योतिबा फूले स्वयं एक पिछड़ी जाति के थे, इसलिए वह हरिजन और पिछड़ी जातियों की समस्याओं से कहीं अधिक परिचित थे। उन्होंने इस क्षेत्र में ब्राह्मणों की श्रेष्ठता को भी चुनौती दी, साथ ही निम्न जातियों को उनके अधिकारों के प्रति कॉन्शियस किया, यानी चेतना पैदा की। इसके फलस्वरूप दक्षिण में सबसे बड़ी संख्या वाली बहुत सी निम्न जातियाँ जैसे रेड्डी, वेलाला, कंबा आदि इन आंदोलनों में सम्मिलित हुए। तो इस तरह से ज्योतिबा फुले का जो आंदोलन ने जो सत्यशोधक की स्थापना की, उससे उन्होंने जो नीचे समझे जाने, निम्न जातियों समझे जाने वाली जातियों को एकजुट किया और उन्हें अपने अधिकारों के लिए और उस एग्जैक्टली उनमें समाज सुधार पर काम किया। इसी, इस, इसी टाइम में महाराष्ट्र में एक मुख्य समाज सुधारक गोपाल हरि देशमुख द्वारा स्वदेशी आंदोलन भी प्रारंभ, भी शुरू किया गया। बंगाल में स्वदेशी आंदोलन को बढ़ाने में राजनारायण बसु, पंजाब में राम सिंह फूफा और बम्बई में वसुदेव जोशी ने विशेष योगदान दिया। बाद में यही स्वदेशी आंदोलन गांधी द्वारा चलाए जाने वाले जो राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन का एक बहुत इम्पोर्टेंट हिस्सा बन गए। देसाई कहते हैं कि इन सभी आंदोलनों ने बढ़ती हुई राष्ट्रीय लोकतांत्रिक चेतना की अभिव्यक्ति करते हैं और इन आंदोलनों के द्वारा अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के साथ साथ भारत में प्रशासन में में जनसाधारण की हिस्सेदारी की भी मांग की की जाने लगी। जितने ये रिफॉर्मिस्ट मूवमेंट थे, social movement, social, religious, cultural ये जो मूवमेंट्स थे, जो फर्स्ट फेज के अंतर्गत उन, उन्होंने हमारे स्वतंत्रता के लिए जो, जो लोकतांत्रिक कॉन्शियसनेस या हमारी राष्ट्रीय भावना को डेवलप करने में इनिशियल काम किया। ये तो हमारी प्रथम अवस्था हो गई नेशनलिज्म के विकास में। हम दूसरी अवस्था नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you.